Hello everyone, welcome back to the channel. तो फ्रेंड्स, हमारी आज की वीडियो में हमारे पास एक क्वेश्चन है जिसमें कि ये फ्रैक्शन दिए हुए हैं, इनके हमें तीन या थ्री Equivalent Fractions और भी निकालने हैं। ठीक है, तो ये Equivalent Fractions क्या होते हैं? जो Equivalent Fractions होते हैं वो जो है ये जो दिए हुआ फ्रैक्शन है उसी के बराबर की वैल्यू के दूसरे फ्रैक्शंस होते हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब जैसे यहाँ पर हमें क्या है, एक फ्रैक्शन मिला हुआ है फोर अपॉन नाइन, इसका हमें क्या करना है, Equivalent Fraction निकालना है। ठीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले मल्टीप्लाई का साइन लगाएँगे और ऊपर टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे भी क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या हो गया, फोर टू ज़ा एट और यहाँ पर नाइन टू ज़ा एटीन। ठीक, तो यहाँ पर ये क्या हो गया, एट अपॉन एटीन आ गया। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो है इसका फोर अपॉन नाइन का जो है वो क्या हो गया, Equivalent Fraction हो गया। तो हमें कितने निकालने हैं, तीन निकालने हैं, थ्री Equivalent Fractions निकालने हैं। तो पहला तो ये हो गया। ठीक, दूसरा अब हमें क्या करना है, फिर हम ये फोर अपॉन नाइन लिखेंगे, इसको हम क्या करेंगे, थ्री से फिर मल्टीप्लाई करेंगे, ऊपर भी नीचे भी। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये थ्री से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो four into three is equal to क्या हो जाएगा, ट्वेल्व, और ये नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन। ठीक है, फिर ये जो है हमारा क्या आ गया, ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी सेवन। तो ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी सेवन जो है वो किसका Equivalent Fraction है, फोर अपॉन नाइन का, और ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी सेवन जो है वो एट अपॉन एटीन का भी क्या है, Equivalent Fraction है। ठीक, चलिए थर्ड निकालते हैं। तो फोर अपॉन नाइन फिर से हम लिखेंगे और इस बार हम क्या करेंगे, इसको फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो फोर फोर ज़ा कितना हो गया, सिक्सटीन, और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। तो इस तरह से जो है वो क्या हो गया, हम यहाँ पर अब क्या लिखेंगे, four upon nine is equal to पहला Equivalent Fraction eight upon eighteen is equal to twelve upon twenty seven is equal to sixteen upon thirty six. अब इसमें आप ये देखो कि कोई भी नंबर, जैसे कोई भी फ्रैक्शन, ये हो गया चाहे ये हो गया चाहे ये हो गया, किसी को भी हम जब डिवाइड करेंगे एक ही नंबर से ऊपर या नीचे से, तो वो जैसे हमने इसको टू से डिवाइड किया, ठीक है, तो उसके बाद या ये इसको टू से डिवाइड किया तो अल्टीमेटली कट करके क्या आएगा हमारे पास, फोर अपॉन नाइन ही आएगा। ठीक है, तो इसका मतलब है कि इन सब की Equivalent Fraction जो है ये आपस में सब क्या है, Equivalent Fraction है, जिनकी वैल्यू अल्टीमेटली क्या है, सेम है। ठीक है, इसी तरह से हमारे पास दूसरा नंबर है नाइन अपॉन इलेवन। इसका भी हमें क्या करना है, Equivalent fraction निकालना है। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, नाइन अपॉन इलेवन लिख लिया, फिर हमने क्या किया, ऊपर भी और नीचे भी दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। तो यहाँ हो गया नाइन टू ज़ा एटीन और ये हो गया ट्वेंटी टू, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू। फिर क्या करेंगे, nine upon eleven into three, ऊपर भी नीचे भी दोनों जगह ही जो है वो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अब क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और ये हो जाएगा थर्टी थ्री, ठीक है। फिर नाइन अपॉन एलेवन, फिर फोर से हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, डिनोमिनेटर में भी न्यूमरेटर में भी, ठीक है। तो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स और ये हो गया फोर्टी फोर, ठीक। तो अब क्या करेंगे हम यहाँ पर, nine upon eleven is equal to क्या हो जाएगा, eighteen upon twenty two is equal to twenty seven upon thirty three is equal to thirty six upon forty four, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, Equivalent Fractions हो गए हमारे, ठीक है। ये सबकी क्या है वैल्यू, जो बेसिक वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, सेम हो जाती है, ठीक है। तो होप करती हूँ फ्रेंड्स कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you so much.